हेलो स्टूरेंट्स दिस इस उमंग शर्मा फ्रम आपका सेपाथी स्टूरेंट्स आज हम करेंगे आपके NCRT की बुक का क्लास 11 का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक सोस डॉकुमेंट्स और वाउचर सोस डॉकुमेंट्स हमारे लास्ट सेशन में कर चुके हैं अगर आपको वह वाला सेशन आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है आप महां से देख सकता है आज इस सेशन में हम पढ़ेंगे वाउचर वाउचर क्या होते हैं और उनका यूदम कब और कैसे करते हैं अगर स्टार्ट करने से पहले आपने ह क्या होते हैं एक बॉच्चर होता है जैसी आपको के पास भी तो कोई कोई प्रूफ होना चाहिए जब आप जिसे आपने कोई सामन पचेश किया और सामन में कोई डिफैक्ट हुआ आप जब उसे रिटर्न करने जाओगे तो आप उसे कैसे इस बात का प्रूफ दोगे कि यह सामन उसी से खरीदा गया है उसके लिए जो भी जो प्रूफ होता है जो आपको जब आप सामन पर्चेस करते हो तो दुकानदार आपको देता है उसको हम बोलते हैं वाउचर वाउचर के बहुत सारे टाइप यहां पे हैं आपके हमारे पास कैश वाउ वाउचर है और भी बहुत सारे होते हैं जिनको हम एक ही करके बढ़ेंगे सेकिंड वाउचर का कोई फिक्स फॉर्मेट नहीं होता वाउचर की जो भी जो भी एंट्री होती है वह अपने एकॉर्डिंग कम या जादा की जा सकती है अब देखते हैं वाउचर कितने टाइप क्यों होते हैं वाउचर के वैसे टू टाइप में टाइप की अगर बात करें तो टू टाइप होते हैं जिसमें एक होता है सोर्स वाउचर और सेकिंड वाला होता है एकाउंटिंग वाउचर सोर्स वाउचर जो कि हम लास्ट वाले सेशन में कर चुके हैं आज हम पढ़ेंगे एकाउंटिंग वाउचर एकाउंटिंग वाउचर को भी दो टाइप में डिवाइड किया है एक कैश वाउचर और एक नॉन कैश वाउचर कैश वाउचर आपको नाम से समझ में आ रहा होगा कैश वाउचर में सिर्फ कैश रिसीव या कैश पेमेंट को ही लिखते हैं और नउन कैश वाउचर के अंदर आते हैं डेबिट नोट, क्रेडिट नोट और जर्णल वाउचर इस तरीकी के vouchers हमारे किस्ते में आते हैं non cash voucher में अच्छा हम जब भी कोई accountant source document को analyze करके source document को जब कोई accountant अच्छे से analyze कर लेता है जब यह पता कर लेता है कि हमारा कौन सा voucher के side में जाएगा मतलब कहने का मतलब यह है कि कौन सा account हमारा debit होगा और कौन सा account credit होगा तो यह लिखना credit उसे accounting voucher कहते हैं समझ में आया source voucher को अच्छे से analyze करने के बाद कौन सा जो हमारा account है वो debit होगा कौन सा credit होगा यह किसमें पता करते हैं हम यह पता करते है accounting voucher में अब जो इसके बागी सारे type है cash voucher debit voucher इनके format क्या होते हैं यह सब हम पढ़ेंगे हमारे नेक्स सेशन में नेक्स सेशन देखने के लिए आप पहले वीडियो को सब्सक्राइब कर लो और बैल आइकन ज़रूर प्रेस करना जब तक आप बैल आइकन प्रेस नहीं करोगे आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेंगे और वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें और इस्टिल आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके बिता सकते हैं थैंक्यू सो मुझ झाल मुझे झाल मुझे पार है